प्रदेश सरकार के दो वर्ष पूर्ण होने के आफसर पर पूरे प्रदेश में वर्चुल मेराथन का आयोजन किया गया आपको बता देगी प्रदेश सरकार एवं छतिसगर ओलम्पिक संग के आहवान पर ये आयोजन किया जा रहा है Unlimited Judo Club Housing Board भिलाई के खिलाडियों ने भी वर्चुल मेराथन में हिस्सा लिया Unlimited Judo Club के कोच पी किशोर और शेक शरीफ के नेतरत्तों में खिलाडियों ने विभिन चोक चोराहो का भ्रमन किया और कलब परिसर में ही इस मेराथन का समापन हुआ इस मेराथन के आयोजन से प्रदेश भर के युवा खिलाडी काफी प्रसन्य नजर आए उनका कहना है कि ये आगाज है कि अब कोरोना काल के बाद समय आ गया है कि मैदान में लोटा जाए इस आयोजन के लिए मेराथन में सम्मिलत प्रतिभागियों ने 36 गर शासन, 36 गर ओलम्पिक संग, एवं अपने प्रशिक्षकों का दिल से धन्यवाद किया मेराथन में भाग लेने वाले प्रतिभागियों ने कहा कि कोविड-19 के संक्रमन से लड़ने के लिए बेहत जरूरी है कि अपनी शारिरिक शमता को लगातार बढ़ाया जाए और यह तब ही संबाव है जब आप घर के अंदर बंध होने के बजाए खुली वादियों में आकर व्यायाम करके और विभिन प्रकार के खेलों को खेले दुर्ग भिलाई से राजिंदर गाड़े वसुनिल सोनी की रिपोर्ट किये हमें हमें पूरा सोचल डिस्टेंसिंग का पालान करते हुए मास लगा के दोड़ा है और मैं अपने कोचेस और ऑलम्पिक संग को सबको धन्यवाद बोलना चाहती हूं कि हमें मौका मिला करोना काल में हम लोग को प्रेक्टिस करने का मौका नहीं मिल रहा था घर में प प्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घर्ने बाद